आपको पता होगा MIT में इंटीग्रेशन के ऊपर हर साल एक कंपटीशन होता है। MIT के इंटीग्रेशन के कंपटीशन में एक इंडियन प्रोफेसर ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज का डिस्कशन किया। एक बार मैं आपको बताता हूं, फिर हम और आप मिलकर के उसके ऊपर कमेंट करेंगे, सॉल्व करेंगे। सुनिए जरा पूरी बात को। देखिए, यहां मैंने पाई लिखा हुआ है। पाई के बारे में हम सभी जानते हैं कि 22/7 के आजू बाजू की एक चीज होती है। प्रोफेसर ने क्या कहा, सुनिए बात। बच्चों को बोला कि बताइए पाई 22/7 के इक्वल होता है या पाई 22/7 से बड़ा होता है या पाई 22/7 से छोटा होता है। आप बताइए और इस बात को डिराइव कीजिए। और डेरिवेशन जो करना है वो बाय यूजिंग इंटीग्रल कैलकुलस करना है। मतलब आपको ये तीनों बातों में से कौन सी बात सत्य है ये बतानी है और क्यों सत्य है, इसका जब आप लॉजिक दोगे, प्रूफ दोगे, तो वो आपको इंटीग्रल कैलकुलस का इस्तेमाल करके बताना है, है ना, बाय यूजिंग इंटीग्रल कैलकुलस। अब मैं एक IIT में आए हुए सवाल के साथ इसको जोड़ूंगा, ध्यान से सुनना। बाय यूजिंग इंटीग्रल कैलकुलस, जो स्टूडेंट IIT की प्रिपरेशन कर रहे हैं, jee mains की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन्होंने इस क्वेश्चन को देखा होगा। ये क्वेश्चन जेईई एडवांस्ड में पूछा गया, जेईई एडवांस्ड में ये सवाल आया हुआ है और jee Main के पेपर में भी आया हुआ है। जेईई एडवांस्ड और jee Main दोनों ही एग्जाम में इस क्वेश्चन को पूछा गया था। ऑप्शंस थे, सही ऑप्शन को टिक करना था, मैं ऑप्शन जानबूझ के नहीं दे रहा आपको। तो मुझे ये वाला इंटीग्रल इवैल्यूएट करना है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर इस इंटीग्रेशन के इवैल्यूएशन का इस वाले क्वेश्चन से क्या रिलेशन है। यही इस पूरी कहानी में सबसे मजेदार बात है कि आप इस इंटीग्रेशन को जब सोल्व करेंगे तो इसका जैसे ही आप आंसर बताएंगे, आपको पाई 22/7 से बड़ा है या छोटा है ये बात भी पता की जा सकती है। तो ये वाला इंटीग्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट इंटीग्रेशन है अगर हमें पाई की वैल्यू के ऊपर कमेंट करना हो तो कि 22/7 से बड़ी है कि छोटी है। इक्वल तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि हम जानते हैं कि पाई एक इरेशनल नंबर है और यहां पे ये जो क्वांटिटी है वो एक रैशनल क्वांटिटी है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो मैंने काट दिया, ठीक है। आपको कॉपी पेन उठा लेना चाहिए और ये वाला इंटीग्रेशन कॉपी में लिखना चाहिए, सोल्व करने का प्रयास करना चाहिए और आप एक बार अपना अटेम्प्ट लगा लें, नहीं हो फिर लगाओ, नहीं हो फिर लगाओ, स्ट्रगल कीजिए, फिर सोल्यूशन देखना।
आइए मैं बताता हूं, मैं इस इंटीग्रल को सॉल्व करने वाला हूं, ठीक है। तो इस इंटीग्रेशन को जब मैं सॉल्व करूंगा तो ध्यान से देखिए, ये जो x की पावर फोर है, मैंने इस x की पावर फोर में माइनस वन प्लस वन कर दिया, तो x की power four minus one plus one हो गया, कट के बात वही है x की पावर फोर। ये दोनों टर्म्स को यों का यों रखा, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, ये जो ब्रैकेट है इस ब्रैकेट को x की पावर फोर माइनस वन से मल्टीप्लाई कर रहा हूं यों का यों, है ना, और इसको मैं वन से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, है ना। जब मैंने इसको वन से मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया वन माइनस एक्स की power four upon one plus x square, ठीक है। और जब मैं इस पूरी ब्रैकेट को x की पावर फोर माइनस वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो x की पावर फोर माइनस वन को मैंने फैक्टर करके लिख दिया यहाँ पे, है ना, x square minus one x square plus one, और मल्टीप्लाई करके ये वाली टर्म आ गई, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया। अब यहाँ पे देखिए ये इसके साथ कैंसिल आउट हो गया, ओके। तो मेरे पास आ गया जीरो से वन। ये जो एक्स स्क्वायर माइनस वन है इसको आप x minus one x plus one लिख सकते हैं, तो मैंने इसको x प्लस वन लिखा है ना, और into into x minus one, वो x माइनस वन इसके साथ जब आप एडजस्ट करोगे तो ये हो जाएगा x माइनस वन की power four plus one five, four plus one five, ठीक है। डिवाइड में कुछ है ही नहीं, है ना, dx प्लस जीरो से वन, यहां है वन माइनस एक्स की पावर फोर, तो वन माइनस एक्स की पावर फोर को थोड़ा मैं समझता हूं, मैं इसको ऐसा लिख रहा हूं वन माइनस एक्स का स्क्वायर और फिर इस पूरे की पावर टू लिख सकते हैं, और जो वन माइनस एक्स का स्क्वायर है उसको हम लिख सकते हैं x square minus two x plus one, ठीक है। तो आप इसको आ, ये बोल सकते हैं कि आप इसको लिख सकते हैं x square minus two x plus one इसका होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहां पे x square minus two x plus one को अगर थोड़ा रीअरेंज करूं तो मैं यूं भी लिख सकता हूं x square plus one minus two x. अब जब ये होल स्क्वायर ओपन करना है तो मैं इसको ए मान लेता हूं और इसको बी मान लेता हूं। मैं इसको ए माइनस बी का होल स्क्वायर लेके चल रहा हूं, तो ये हो गया मेरा, ये हो गया ए का स्क्वायर प्लस ये हो गया मेरा बी का स्क्वायर माइनस टू मेरा ए इंटू बी, ठीक है, डिवाइड बाय है मेरा x square plus one, divide by है मेरा x square plus one, divide by है मेरा x square plus one. Correct है जी, है ना। सोल्व करना काफी इजी होता जा रहा है। यहाँ पे जो x प्लस वन है इसके साथ भी थोड़ी छेड़खानी करते हैं, देखो इंटरेस्टिंग बना लेते हैं। इसको मैंने लिख दिया x minus one plus two, है ना। तो ये जो x माइनस वन है ये जब इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो x माइनस वन की पावर सिक्स हो गया, x minus one की पावर सिक्स हो गया, और ये जो टू है ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो plus two x minus one की पावर फाइव हो गया, है ना। आप देखो स्मूथली हो रहा है सवाल, सवाल खट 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 स्मूथली हो रहा है, ठीक है। अब तो देखो इसके आ, मेरे को यहाँ पे इंटीग्रेशन हो जाएगा, लिमिट फिट करनी है तो इसका इंटीग्रेशन कितना हो गया, x माइनस वन की power seven by seven plus two x minus one की पावर सिक्स बाय सिक्स, और लिमिट मेरे को ज़ीरो से वन यहाँ फिट करनी है। इसके अंदर देखिए ये कैंसिल आउट हो गया तो ये एक्स स्क्वायर प्लस वन का इंटीग्रेशन हो गया, है ना। तो यहाँ पे ये हो गया एक्स स्क्वायर प्लस वन का इंटीग्रेशन, ये भी खट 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 सोल्व हो जाएगा। यहाँ पे ये ऊपर एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है तो x square upon x square plus one, तो इसको अपन ऐसा लिख सकते हैं x square plus one minus one करके, तो ये भी देखिए आप खटाखट सोल्व हो जाएगा, है ना। ये भी हो गया सोल्व, लिमिट में लगा दूं जीरो से वन, राइट। और यहाँ पे भी ये कैंसिल आउट हो गया, माइनस का फोर एक्स हो गया, ठीक है, तो माइनस का फोर एक्स। तो पूरा जो है इंटीग्रल खटाखट सोल्व हो रहा है। इसको हम लिख देते हैं x की power three by three plus x zero से वन प्लस फोर, ये कट के वन हो गया, वन का इंटीग्रेशन x होता है, ये मेरा one upon one plus x square, इसका इंटीग्रेशन tan इनवर्स एक्स होता है, जीरो से one minus four x square by two, zero से वन। और फाइनली अब मैं सारी वैल्यूज फिट कर दूंगा, तो आप इसमें वन फिट करोगे तो जीरो हो गया, वन फिट करोगे तो जीरो, जब जीरो फिट करेंगे तो है ना माइनस के अंदर जब जीरो फिट करेंगे तो ये हो गया minus one by seven plus two by six, बोले तो वन बाई थ्री, ठीक है, प्लस जब इसमें वन फिट करेंगे तो ये हो गया one by three plus one, zero fit करेंगे तो जीरो हो गया, plus four into one fit करेंगे तो one minus tan inverse one होता है पाई बाय फोर, है ना, जीरो फिट करेंगे तो जीरो हो गया, माइनस फोर ये हो गया वन बाई टू, है ना। अभी देख लेंगे फाइनल आंसर इसका क्या आ रहा है। तो यहाँ पे minus one by three plus one by three से कैंसिल हो गया, हम्म ये हमारा है ठीक है, ये हो गया one by seven, one by seven plus one, one by seven plus one plus four plus five, one by seven plus five minus two, तो ये हो गया one by seven plus five minus two is three, और ये कैंसिल होके इसके साथ ये हो गया आपका माइनस पाई, तो यहाँ हो गया माइनस पाई, तो this is twenty two by seven minus pi. तो मैंने ये जो इंटीग्रल है इसको फाइनली सोल्व कर दिया, आंसर आ गया ट्वेंटी टू बाय सेवन। तो इस इंटीग्रल की value twenty two by seven minus pi आ गई। अब जो बात बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुनना। मेरा ये जो इंटीग्रल है इसको अगर मैं ध्यान से देखूंगा तो ये जो क्वांटिटी है ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, है ना, और इंटीग्रेशन मेरा जीरो से वन है, जीरो से पॉजिटिव वैल्यू तक इंटीग्रेशन जा रहा हो पॉजिटिव फंक्शन का, तो left hand side must be positive. Left hand side मेरी पॉजिटिव है तो राइट हैंड साइड को पॉजिटिव होना पड़ेगा। This also must be positive. तो मैंने ये प्रूव कर दिया कि मेरी जो राइट हैंड साइड है ये पॉजिटिव है, तो मैंने प्रूव कर दिया कि ट्वेंटी टू बाई सेवन जो है वो पाई से बड़ा है। ट्वेंटी टू बाई सेवन पाई से बड़ा होता है। पाई और ट्वेंटी टू बाई सेवन में जब हम कंपेयर करते हैं तो ट्वेंटी टू बाई सेवन मेरा पाई से बड़ा होता है। तो एक तो हमें इंटरेस्टिंग बात पता चली, दूसरा कैसे चीजें मैथमेटिक्स में आपस में कनेक्टेड हैं, arithmetic, algebra, geometry, calculus, trigonometry, कब ये कनेक्ट हो जाती हैं, आ, बड़ा इंटरेस्टिंग है देखना, ठीक है। खैर सवाल कितना इंपॉर्टेंट है देखिए, MIT के अंदर इसका डिस्कशन हुआ, MIT के पेपर में, जेई एडवांस के पेपर में डिस्कशन हुआ, JEE Main के पेपर में डिस्कशन हुआ। ये सब वो सवाल हैं, JEE Main वाले वापस इसको रिपीट कर सकते हैं, एडवांस वाले हो सकता है किसी और फॉर्मेट में इसको बदल दें। बहुत स्टैंडर्ड किस्म का इंटीग्रल है, बहुत खास किस्म का इंटीग्रल है, है ना। ये इंटीग्रेशन बहुत ही जादुई, बहुत ही खास किस्म का इंटीग्रल है जो पाई की वैल्यू पे कमेंट कर देता है कि वो ट्वेंटी टू बाई सेवन से छोटी है। तो आज एक बात जान लीजिए मेरे दोस्त कि पाई और ट्वेंटी टू बाई सेवन बराबर नहीं होते, पाई की वैल्यू और ट्वेंटी टू बाई सेवन की वैल्यू में ट्वेंटी टू बाई सेवन बड़ा होता है पाई से। मिलेंगे अगले वीडियो में, बाय बाय।